तो गाइस, सर्दियों में आपने ना बहुत तरीके के पाक खाए होंगे, जैसे गुड़ का पाक होता है, आटे से बनता है, ड्राई फ्रूट पाक होता है, गोंद का पाक होता है। लेकिन आज मैं आप सबके साथ बिल्कुल नए तरीके की पाक की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आज हम बनाएंगे गुजरात का फेमस adadiya paak। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों को इसके बारे में नहीं पता हो, लेकिन ये पाक खाने में उतना ही मज़ेदार लगता है जितना कि गोंद का पाक होता है या फिर ड्राई फ्रूट का पाक होता है। तो इसे बनाने की ट्रिक थोड़ी अलग है, इसके भी इंग्रेडिएंट थोड़े अलग है, लेकिन खाने में इसका स्वाद बहुत लाजवाब है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपने चाहिए है ये उड़द की दाल। देखिए इस तरीके से ये जो धुली वाली उड़द की दाल आती है, हमें यही चाहिए है। और इसे हम क्या करेंगे, एक सूखे कपड़े पे डालकर इस तरीके से थोड़ा सा मल लेंगे, या फिर आप इसकी ऐसे पोटली बना करके दो चार बार के लिए इसे ऐसे घुमा दें या ऐसे ऐसे पटक उटक दें, तो उससे क्या होगा कि इसकी जितनी डस्ट है ना इस कपड़े पे चिपक करके आ जाएगी और आपकी जो दाल है वो एकदम साफ़ हो जाएगी। तो जब कभी भी आपने दाल को यूज़ करना है डायरेक्टली, मतलब कि आपने उसे धोना नहीं है, गीला नहीं करना है, तो आप इस प्रोसेस को ज़रूर से कीजिएगा, क्योंकि ऊपर की जो पॉलिश होती है, डस्ट होती है, उसे निकालना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो ये जो दाल है एकदम साफ़ हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छी तरीके से भूनेंगे। तो यहाँ पर जो है आपने कढ़ाई में ये सारी दाल को डालना है और बिल्कुल धीमी आंच पे इसे पाँच से सात मिनट से भी कम समय के लिए आपको इसे भूनना है। तो मुश्किल से चार मिनट के लिए मैंने धीमी आंच पे इसे गर्म किया है। जैसे ही दाल आपको लगी हल्का सा कलर चेंज हो रहा है या फिर कुरकुरी लग रही है आपने, तो गैस को बंद कर देना है। बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज करके इसको ब्राउन नहीं करना है, इस बात को बिल्कुल ध्यान रखिएगा आप। ये देखिए हमारी जो दाल है ऑलमोस्ट हो चुकी है, एक आध तो थोड़ी सी नीचे से लग भी गई है, पर कोई बात नहीं, चल जाएगा। ये पूरी तरीके से भुन गई। अब गैस को बंद कर देते हैं और इसे हम निकाल लेते हैं। तो निकाल के ठंडा करने के बाद मैंने जो है इसे ग्राइंडर जार में डाल दिया है और इसे हम अच्छी तरीके से ग्राइंड करके इसका एक पाउडर बना लेंगे। बेसिकली हमें चाहिए उड़द की दाल का आटा, तो आटा बन करके तैयार है। अब मैंने उसी कढ़ाई में एक तिहाई कप जितना दूध डाल दिया है और इसमें हम दो चम्मच जितना घी ऐड करेंगे। तो दूध को ध्यान रखिएगा, आपने बॉईल नहीं करना है, तो ध्यान इस बात का भी रखिएगा कि कच्चा दूध इस्तेमाल ना करें। दूसरी बात, जो दूध हो उसको आपको गर्म बस करना है, उसमें उबाल नहीं लेना है। तो यहाँ हमने सिर्फ दो चम्मच जितना घी इस स्टेज पे डाला हुआ है। घी को मेल्ट कर लेंगे इसी के साथ में, और जैसे ही आपका घी और दूध अच्छी तरीके से गर्म हो जाए, आपने गैस को बंद कर देना है। तो बस ये हमारा जो दूध है ऑलमोस्ट डन हो चुका है। इसी तरीके से रखा है मैंने, देख लीजिए उबाल नहीं आने दिया है, बस इसे परफेक्टली गर्म कर लिया है। तो ये दूध तैयार हो गया है। अब हम इसे बिल्कुल भी ठंडा नहीं करेंगे, इसी तरी गर्म दूध में, हल्के जो गर्म दूध है इसमें हम जो है ऐड करेंगे उड़द की दाल का आटा जो हमने घर पे तैयार किया है। तो इसे डायरेक्टली नहीं डालें, इसे हमेशा छान के डालें। और अगर आपके पास बाज़ार का आटा है तो और भी बढ़िया, वो बहुत ही ज़्यादा फाइन पाउडर में होता है, तो आप और भी अच्छे तरीके से इसे बना सकते हो। बस उस स्टेज पे फिर आपका जो दूध है ना वो कम लगेगा। अभी क्योंकि इसमें थोड़े बड़े कर भी थे तो जो दूध था वो इसने अच्छे से एब्जॉर्व कर लिया है।
अब हमने यहाँ पर दो कप जितना मखाना लिया है। मखाना जिसे फॉक्स नट्स या फिर लोटस सीड्स भी कहते हैं, इसे हमें जो है अच्छी तरीके से भून लेना है। इसमें कैल्शियम बहुत अच्छी खासी मात्रा में होता है, मैग्नीशियम होता है, तो ज़रूर से आप इसे अपनी डाइट में शामिल करें। ठंडियों के समय में मखाना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है हड्डियों वगैरह के लिए, या फिर अगर आपकी मांसपेशियों में दर्द होता है तो उसके लिए भी ये काफ़ी अच्छा होता है। तो इसे देखिए इस तरीके से हमने तोड़ करके देख लिया है, ये अच्छे से भुन चुका है। इसे हम तुरंत ट्रांसफ़र कर लेंगे एक प्लेट में। ये हमने निकाल लिया है। अब इसी पैन में हम दो बड़े चम्मच जितना देसी घी ऐड कर देंगे और घी को गर्म होते ही हम इसमें जो है गोंद ऐड करेंगे। तो यहाँ पर गोंद के बारे में आपको पता ही होगा, एक चौथाई कप हमने गोंद लेना है। ये बबूल की गोंद है, ध्यान रखिएगा ये गोंद कतीरा नहीं है। गोंद कतीरा ठंडियों में नहीं खाया जाता, उसे गर्मियों में खाया जाता है। और ये जो बबूल की गोंद होती है इसे जो है ठंडियों में खाया जाता है, सर्दियों में। तो इसे हमने जो है देखिए जब तक कि ऐसे ये फूल करके जैसे पॉपकॉर्न नहीं बड़ा हो जाता है, बिल्कुल वैसे नहीं हो जाता है, तब तक आपने इसे रोस्ट करना है। इसके बाद एक चौथाई कप जितना आप घी जो है उसी पैन में डाल दीजिए और इसे जो है गरम कर लीजिए। जैसे ही आपका जो घी है वो गर्म हो जाएगा तब आपने ऐड करना है ये उड़द की दाल जो हमने दूध में भिगो करके रखी थी। तो इस तरीके से हम हाथों से इसको मसल करके ऐड कर रहे हैं ताकि जो बड़ी गुठलियाँ हैं वो टूट जाएँ। और अब हमें जो है उड़द की दाल की इस घी में अच्छी तरीके से भुनाई कर लेना है। बहुत ही बढ़िया तरीके से हम इसे भूनेंगे। तो इसी तरीके से आप इसे भूनें जब तक कि इसका जो कच्चापन है वो ना चला जाए। और आप देखेंगे कि इसमें से घी जो है आपको सेपरेट होता हुआ नज़र आएगा, तो कलर भी चेंज हो जाएगा। और ये देखिए थोड़ा तर तर सा नहीं लग रहा है जैसे इसमें काफ़ी सारा घी आ गया हो, बिल्कुल वैसे ही आपको लगेगा। तो ये बिल्कुल तैयार है, इसे हम अच्छी तरीके से भुनने देते हैं जब तक कि हम बाकी की तैयारियां करते हैं। तो यहाँ पर ये जो गोंद और मखाने हमने जो है अच्छी तरीके से रोस्ट किए हुए थे, इन्हें ठंडा करने के बाद हम मिक्सी के जार में डालेंगे। मैं इकट्ठे ही दोनों को साथ में डाल दे रही हूँ और साथ में हम इसे पीस के इसका पाउडर जो है वो बना लेंगे। तो बस इसको आपने पीस करके पाउडर बना लेना है। मैंने इसमें आज की रेसिपी में देखिए कोई भी इलायची का पाउडर या फिर सौंठ का पाउडर नहीं ऐड किया है, क्योंकि मुझे उड़द का दाल का जब ये पक गया था ना, जब मैंने टेस्ट करके देखा तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था और मैं नहीं चाह रही थी कि हर पाक में एक ही जैसा टेस्ट आए। वैसे ट्रेडिशनली वो लोग मिलाते हैं, आप चाहें तो मिला सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इस पाउडर को भी इसमें ऐड कर दिया है। आप दोनों के अच्छे से भुनाई करते रहिए। तब तक हम गुड़ का एक प्योरे बना करके तैयार करते हैं, वो बनेगी एक कप गुड़। यहाँ पर 200 ग्राम जितना मैंने गुड़ लिया है, इसमें हम एक चौथाई कप जितना जो है घी ऐड कर देंगे और गुड़ को हम घी के साथ में ही मेल्ट करेंगे। तो पानी के साथ में नहीं करना है, आपने घी के साथ में करना है। और बस आप देखेंगे दो से तीन मिनट में आपको जो गुड़ है ना वो अच्छी तरीके से मेल्ट होता हुआ नज़र आएगा।
आप इसे चाहें तो गुड़ की खांड से भी बना सकते हैं या फिर चीनी से भी बना सकते हैं, पर ये उड़द की दाल का है ना तो इसमें गुड़ का टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देख सकते हैं अच्छे से गुड़ आपका मेल्ट हो गया है। लगभग पाँच से सात मिनट में आप देखेंगे कि गुड़ मेल्ट हो जाएगा। अब जिस कप से आपने घी डाला है यानी कि एक चौथाई कप, उतना ही आपने इसमें दूध ऐड कर देना है, एक चौथाई कप जितना, और इसे अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे। आप देखेंगे दूध बिल्कुल भी फटेगा नहीं। बहुत जने क्या सोचते हैं ना कि जैसे दूध में गुड़ डालते तो फट जाता है, ऐसा होता भी है सोचते क्या, लेकिन इस तरीके से अगर आप करेंगे तो बिल्कुल भी ये फटेगा नहीं। और अब हम जो है इसे डाल देंगे हमारे मिक्सचर में और इसे अच्छी तरीके से हम धीमी आंच पे मिलाते रहेंगे और इसे हम पका लेंगे। तो जब ये अच्छे से पक जाएगा ना तो इसमें से फिर से घी सेपरेट होने लगेगा और काफ़ी ज़्यादा ये घी सेपरेट करने लगेगा। तो बस आप इसके अच्छे से भुनाई कर लीजिए और हमारा दानेदार adadiya paak जो है वो बन करके तैयार हो गया है। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, थोड़ा डिफरेंट टेस्ट है, थोड़ा डिफरेंट फ्लेवर है इसका, लेकिन काफ़ी अच्छा लगता है। अगर मैं इसे अपने सीधे शब्दों में कहूँ तो हम जैसे उनके लिए, गुजरातियों के लिए ये adadiya paak एक ट्रेडिशनल रेसिपी है, पर अगर मैं कहूँ तो ये कहूँगी कि ये उड़द की दाल की बर्फ़ी है एक तरीके से। तो बस इसे हमने निकाल लिया है, आप देख सकते हैं घी काफ़ी अच्छे से सेपरेट हो चुका था। अब एक प्लेट लीजिए जिसमें घी आप लगा दीजिए और इस तरीके से आपने ये सारा मिक्सचर डाल देना है। ठीक, देख सकते हैं काफ़ी अच्छा इसके ऊपर ग्लेस है, वो घी के कारण है। ऊपर से मैं चॉप किया हुआ ये ड्राई कोकोनट ऐसे डाल रही हूँ और इसे हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए ताकि अच्छे से सेट हो जाए। और इसके बाद आपने इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। ठंडी का समय है, 10 मिनट में ही ये बर्फ़ी जो है सेट होकर के तैयार हो जाएगी। साइड पर आप देख सकते हैं जो घी था वो थोड़ा-थोड़ा जमता हुआ आपको नज़र आ रहा होगा। तो कटिंग करने में आपने कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से आप इसकी कटिंग कर लोगे और निकालने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि ठंडी का समय है तो ये नीचे से काफ़ी जम जाता है क्योंकि पूरा घी का बना हुआ है ना। तो आपने सिर्फ थाली को हल्का सा गर्म कर लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ हल्का सा आपने गर्म करना है तीन चार सेकंड के लिए और आप देखेंगे कि आपके एक एक adadiya paak के जो पीसेस हैं वो आराम से निकल जाएंगे। तो देख सकते हैं मैंने जैसे ही इसको डाला स्पैशले को, ये पूरा का पूरा देखिए ऐसे निकलने लगा। तो हमारी ये adadiya paak की रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे comment करके ज़रूर से बताइएगा और अगर आपने अभी तक नहीं देखी थी ये रेसिपी तो LIKE तो बनता है। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी।